हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल मल्टी के वेल्ट आज का वीडियो अगेन आपके लिए बहुत नॉलेजबल होने वाला है क्योंकि हम जानेंगे अपने एक नए आने वाले अपकमिंग आईपयो के बारे में जानेंगे हर बारीग डीटेल इसकी डेट इसका प्राइस और इसका ग्रे मार्केट प्रिमियूम गया है तो अर्विंद एंड कंपनी शिपिंग एजनसी का आईपयो फिक्स हो चुका है और यह ओपन होगा 45 रुपीज पर with a market lot of 3000 शिप यह था एक ब्रीफ अबाउट इस आईपयो अगर आप चैनल पर नए हैं तो रेगिलर अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे इस आईपयो का अबजेक्टिव है funding of capital expenditure for their company, general corporate issues and to meet public issue expenses तो majorly यह company अपने capital expenditures को meet करने के लिए अपने corporate जो भी उनके fairs हैं उनको manage करने के लिए और अपने public issue के expenses को manage करने के लिए यह IPO ला रही है इसे पहले हम बाकी details जाने हैं यह किसी भी तरह की buy or sell recommendation नहीं है आप जो भी investment करें आप proper research करकर या किसी industry expert से या फिर अपने financial advisor की सलहा लेकर ही stock market में निवेश करें stock market highly risky होती है इस video को सिर्फ और सिर्फ education purpose से आपके research basis में help के purpose से लें यह किसी भी तरह की buy or sell recommendation नहीं है तो आईए जानते हैं detail में इस IPO से related हर detail तो यह IPO जैसा कि हम बात कर चुके हैं open होगा October 12 को यह close हो जाएगा October 16, 2023 को IPO का size रहेगा approximately 14.74 करोर रुपी जिसमें की 32,76,000 equity shares होंगे with a face value of 10 रुपी per equity share तो face value 10 रुपी रहेगी IPO का price print fixed है 45 रुपी पर per equity share इस IPO की listing NSE SME पर होगी retail quota fixed रहेगा 50% पर और NNI quota fixed रहेगा again 50% पर तो 50-50% का ratio है quota में और अगर आप retail निवेशक हैं और आप इस IPO में निवेश करना चाहते हैं तो निवेश से related भी हम आईए जानते हैं तो minimum आप इसमें 1,35,000 रुपी की application लगा सकते हैं जिसमें मिलेंगे आपको 3,000 shares ये 3,000 share एक lot size में होगे तो minimum आप एक ही lot apply कर सकते हैं जिसमें आपको मिलेंगे 3,000 share अगर आप maximum भी apply करना जाते हैं मैक्सिमम लिमिट भी सिर्फ एक lot तक ही सीमित है 3,000 shares की और minimum और maximum amount retail investors के लिए सेम रहेगी 1,35,000 अगर आप small H&I investor है और आप H&I category में apply करना चाहते हैं तो minimum आप 2 lot size apply कर सकते हैं जिसमें आपको मिलेंगे 6,000 shares और minimum investment रहेगी 2,70,000 की इस IPO के allotment date है October 19, 2023 refunds initiate हो जाएंगे जिनको भी IPO lot नहीं हुआ है October 20, 2023 को और dematch में credit हो जाएंगे October 23, 2023 को IPO की listing date है October 25 कंपनी के नजर डालते हैं कंपनी के financials बरकि कंपनी की financial health कैसी है देखे तो assets अगर हम 2021 में देखे तो 578.46 lakh ही है again 2022 में ये काफी अच्छी increase हुआ है assets में almost काफी अच्छा CAGR है 1860.94 lakhs की और 2023 में 31 मार्च 2023 पे 3381.18 lakhs की तो काफी अच्छी assets का नंबर है assets काफी अच्छा increase किया है इस कंपनी ने 2021 में revenues थे 52.51 lakhs मार्च 2022 में 331.44 lakhs रुपी 2023 में 841.10 तो देखे काफी अच्छा इजाफा है हर साल revenues में multi-folds revenues इस कंपनी ने बनाए हैं उसके अलावा profit after tax की भी बात करें तो 2021 में 23.75 lakh रुपी और 2022 में 100.28 lakh रुपी और 2023 में 347.12 lakh रुपी तो काफी अच्छे profits ये कंपनी बना रही है हर साल काफी अच्छी खासा इजाफा है हर साल बढ़ते वे profit से consistent performance है कंपनी की net worth देखे तो net worth भी काफी अच्छी है 31 मार्श 2021 को 467.61 lakh रुपी 2022 में 566.92 lakh रुपी और 2023 में 914.05 रुपी तो काफी अच्छा आप देख सकते हैं कि net worth भी काफी अच्छा है कंपनी का हर साल एक consistently increase हो रहा है multi-fold increase हो रहा है assets में, revenues में, profits में, net worth में और reserves and surplus देखे तो reserves and surplus भी काफी sufficient है enough amount में यहां पर reserves and surplus भी है 466.61 lakh रुपी 2022 में 565.92 lakh रुपी और 2023 में 913.05 lakh रुपी तो काफी अच्छे reserves and surplus भी है लेकिन यहां अगर देखे तो total borrowings भी हैं company पर तो यह completely debt-free company नहीं है company में जतना debt होता है उतनी ही company जादा risk की consider की जाती है तो debt जो है 2021 में 105.84 lakh रुपी और 2022 में 1221.4 lakh रुपी और 2023 में 2232.21 करोर रुपी तो यह एक थोड़ा यहां पर negative point है इस company में बाकी commercial ठीक है consistent performer है यह company हर साल अच्छे revenues अच्छे profits surpluses भी enough available है इसके अलावा price earning ratio 9.74 है market capitalization 54.62 करोर रुपी है return on equity काफी अच्छा है 46.88% double digit हमेशा अच्छा consider किया जाता है return on capital employed 37.44% है अगें यह दोनों काफी अच्छे indicator है company के financial help के लिए यह बताते हैं कि company कितना effectively अपनी equity को use कर पा रही है company के revenues generate करने के लिए company के लिए profit generate करने के लिए debt to equity 2.44 है debt हम देख चुके हैं company पर थोड़ा debt है और थोड़ा जादा है तो यह एक negative indicator है इसको छोड़के बाकी सब financials अच्छे नजर आ रहे है अर्निक पर share 4.62 है return on net worth भी काफी अच्छा है 46.88 इस company के promoter है Mr. Arvind Kantilal Shah and Mrs. Arul Arvind Shah इस IPO के रजिस्टरार रहेंगे Skyline Financial Services Private Limited तो आई अब जानते हैं इस IPO के grey market premium के बारे में तो जैसे कि अब यह IPO open होगा कल से तो description status पर और इसकी grey market premium की picture जादा अच्छे से clear हो पाएगी लेकिन जैसे कि अभी तक open नहीं हुआ है तब भी इसका grey market premium market में 8 रुपी के आस पास चल रहा है यानि कि अगर price band 45 रुपी है और यह listing होती है 8 रुपी के premium के हिसाब से यह 53 रुपी पर list हो सकता है लेकिन आने वाले दिनों में जैसे-जैसे closing date नस्दीक आएगी तो grey market premium काफी अच्छी position में हम बता पाएगे तो further updates के लिए हमारे channel को subscribe करें like करें ताकि आने वाले video की notification आने वाले updates की notification आपको regularly मिलती रहे तो अगर आपको हमारा video पसंद आया तो please हमारे channel को like और subscribe करें for more updates please press the bell icon so let's get started with multi-cap wealth